ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महत्वपूर्ण स्थान है, विशिश महत्व है नोदुर्गा के नरूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है मारकंडिये चिकितसा पधदि और दुर्गा कवच में इसका उलेक है नौ आउशद स्वरूपों को सरुपरथम मारकंडिये चिकितसा पधदि के रूप में दर्शाह है गया और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रोंभा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कबच कहा गया इसलिए प्रतेक देवी आयरवेद की भाशा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है आयरवेद में इन और शदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो उसे इन नो दुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करने चाहिए संपूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप है और शदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे तो संबंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं सेश्टम स्वरूप का त्याइनी यानि मोया नवदुर्गा का छठा रूप का त्याइनी है इसे आयरुवेद में कई नामों से जाना जाता है जैसे अंबा, अंबालिका, अंभिका इसके अलावा इसे मोया अर्थात माचिका भी कहते हैं ये कव, पित, अधिक विकार एवं कंट के रोग का नाश करती है इससे पीडित रोगी को इसका सेवन और मा का त्याइनी की आराधना करनी चाहिए आमबा यानि सफेध हल्दी अनेक रोगों की आउशदी है आमबा हल्दी आमबा हल्दी पीली हल्दी की तरह ही फायदेबंद है आमबा हल्दी के पेड़ भी हल्दी के तरह होते हैं, दोनों में अंतर सिर्फ इतना है कि आमबा हल्दी के पत्ते लंबे और नुकीले होते हैं और आमबा हल्दी की काठ बड़ी और भीतर से लाल होती है, लेकिन साधारन यानि पीली हल्दी की गाठ छोटी और पीली होती है हल्दित होने के कारण इसे चटनियाद बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है और हां अगर आप चाहें तो इसे काट कर सिर्फ नमक के पानी में रखकर भी खा सकते हैं अगर आपको गैस की समझ से आए तो ये आपके लिए बहुत ही फायदयमत है हम आपको पता दें कि जैसी बिमारियां भी ठीक होती हैं सफेध हल्दी की जड़ को पेट में बन रही एसीडीटी को खत्म करने में भी कारगर माना गया है और इसलिए ये पेट के अलसर को भी होने से रोकती है सफेध हल्दी में सूजन घाव और तोचा रोग का इलाज करने में भी लाप मिलता है सफेध हल्दी में किसी भी तरह के इंफेक्शन को रोपने की ख्रमता होती है जैसी कि अगर किसी वेक्ति को बुखार हो रहा है तो उससे सफेध हल्दी खिलाएं इससे उसका बुखार उतर जाता है सफेध हल्दी शुगर वाले लोगों के लिए भी फायदेमन है सफेध कड़ी में हम बात करेंगे देवी मा के सात्वे स्वरूप मा कालरातृ री और बताएंगे आपको आपको मा कालरात्र की पर अश्गधिय महत्तु के बारे में यदि आपने अभी दक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरूद है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें, धन्यवाद देवी मा की कृपा आप पर सदयों बनी रहे, जै मादूर के